आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ चतुर पुज का एक कौन जो समकौन होता है तो माल लिए ये ABCD एक आयात है जिसका जो कौन A है वो 90 डिगरी है तो हमें क्या दर्साना है कि कौन B बराबर, कौन C बराबर कौन D भी 90 डिगरी होगा ये बताना पर था कोन हमें समकोन बताना है यहां पर ठीक तो चलिए इसको हल करते हैं तो यहां पर देखिए जो AD है वो हमारा समानतर है BC के ठीक और जो AB है देखें यहां से AD है वो समानतर है BC के ठीक और जो AB है वो एक तीरियक रेखा है ठीक यहां पर देखिए और AB एक तीरियक रेखा है ठीक तो यहां से क्या लिख सकते हैं कि कौन A जोड कौन B बराबर 180 होगा क्यों तीरियक रेखा के एक ही और के अन्त कौन है तो इनका जो मार होता है दुनों का वो होता है 180 ठीक तो यहां से क्या हो जाएगा कौन A हमें दिया है 90 तो कौन B कि यहां से क्या हो जाएगा कौन B यहां से हो जाएगा 180 माइनस 90 क्यों A 90 है ठिक तो कौन B भी क्या हो जाएगा यहां से 90 हो जाएगा ठिक यहां से हो गया चलिए और हागे खल करते हैं तो यहां से देखिए जब कौन B हमारा 90 है तो कौन C क्या हो जाएगा कौन C हमारा जो हो जाएगा कौन A के बराबर होगा क्योंकि हमने पहले ही बता दिया था कि ये एक समांतर चतुरभूज है और सद समांतर चतुरभूज के जो समुक कौन होते हैं वो बराबर होते तो कौन A बराबर कौन C बराबर कौन A होगा और कौन A हमारा 90 हमने पहले से माना था तो यह हो जाएगा 90 और कौन B अवगार हमारा 90 है तो कौन B के जो समुख कौन होगे वो कौन D हो जाएगे तो वो भी हो जाएगे 90 तो अधा यहां से यह सम क्यों कह सकते हैं क्योंकि समांतर चत्रभुज के यहां पर लिखेंगे समांतर चत्रभुज के समुख कौन की वज़े से ठीक समुख कौन की वज़े से ठीक तो अगर जब देखी यह चारों हमार 90 डिग्री हो गया तो यहां से लिख सकते हैं कि अता आयत का प्रते कौन यहां से प्रते कौन समकौन होता है यहां से हमने इस प्रश्ट का यहां पे इसको अमने दर्शा दिया तो आशा करती हूँ दोस्तों यह प्रश्ट आपको समझ में आया हो धन्यवाद क्लासिक स्ट्वेल से लेके नीट आईटी जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज ही डाउनलोड करे डाउट नेटा यह वाच्साप कीचे अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर